Hello everyone, healer of the ages 717 tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ प्रिया और मैं लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए फिर से एक और स्फेयर रीडिंग लेकर, और आशा करती हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना ढेर सारा ख्याल रख रहे होंगे। सो, आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि आपकी किस्मत में, आपकी Destiny में क्या लिखा हुआ है, ऐसा क्या है जो कोई नहीं बदल सकता, जो होकर ही रहेगा। एंड साथ में वो सारी चीज़ें जो भी यहाँ पर आपके लिए आएंगी उनको देखते हुए आप लोगों के लिए क्या guidance है, क्या एडवाइस है, ये इस रीडिंग में देखने वाले हैं। सो यहाँ पे दो ऑप्शंस आप लोगों के सामने हैं। टोटली अपनी इंट्यूशन से आप लोगों को यहाँ पे एक ऑप्शन को सेलेक्ट करना है और वो रीडिंग आप अपने लिए देख सकते हो, ठीक है। तो ग्रुप नंबर फर्स्ट के लिए है यहाँ पे ये सेलेनाइट का sphere, okay. And group number two के लिए है यहाँ पे ये रोज़ क्वार्ट्ज का स्फेयर। तो दोनों में से जो भी स्फेयर की एनर्जी से आप लोग ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो आप उसको चूज़ कर सकते हैं। सेलेनाइट बेसिकली क्लिनजिंग के लिए रहता है एंड रोज़ क्वार्ट्ज जो है वो बेसिकली love लाइफ के लिए, love के लिए, सेल्फ love के लिए रहता है। तो दोनों में से जो भी स्टोन की एनर्जी से आप ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हो आप उसको चूज़ कर सकते हो। टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड गाइज याद रहे, जनरल रीडिंग है तो हो सकता है आप लोग के साथ रेजोनेट करे और हो सकता है कुछ चीज़ें आप लोग के साथ रेजोनेट नहीं करें। सो आप सभी एक ओपन माइंडसेट के साथ इस रीडिंग को देखिएगा। और अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ ही रीडिंग को शुरू करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, तो अगर आप लोगों ने सेलेनाइट का स्फेयर चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं आप लोगों की किस्मत में, Destiny में क्या लिखा हुआ है। और हर कोई जानना चाहता है कि क्या लिखा है उसकी किस्मत में। हर किसी के मन में ना एक क्यूरियोसिटी होती है हमेशा ही। तो चलिए देखते हैं ऑप्शन फर्स्ट क्या लिखा है आप लोगों की किस्मत में। एंड मैं हमेशा कहती हूँ कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारी Destiny में होती है, लेकिन कुछ जगह भगवान जी क्या लिख देते हैं कि तुम अपने कर्मों से अपनी किस्मत को बनाओगे। तो इसलिए हमेशा पॉजिटिव रहिए, हमेशा आगे बढ़ने के बारे में सोचिए, नो मैटर कितनी ही मुश्किलें हों लाइफ में, लेकिन हमेशा पॉजिटिव रहिए, ठीक है ना। और देखो, हमेशा ज़रूरी भी नहीं है कि हम पॉजिटिव रहें, लेकिन हमेशा आगे बढ़ने की कोशिश करनी है, हमेशा अच्छा अच्छा सोचना है, ये मैं कहने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है। एंड ये जो रीडिंग है टाइमलेस है, कभी भी आप लोग देख रहे हो तो इसमें आपके लिए कोई ना कोई मैसेज ज़रूर होगा। और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, मेल फीमेल दोनों इस रीडिंग को देख सकते हैं। साथ में किसी भी एज ग्रुप से हो तो भी आप ये रीडिंग देख सकते हो, ठीक है। तो option first, please universe guide me for option first. The judgment. Oh my god, option two, you know, जैसे मुझे क्या सुनाई दे रहा है कि चलो मैं कार्ड्स निकाल लूँ, बताती हूँ।
Two of wands, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हम्म, Death, okay, okay. Hmm, Three of Pentacles, Ace of Wands. Wow, बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है यहाँ पे, मैं बताती हूँ। ठीक है, यहाँ पे किस तरीके की एनर्जीज है ना ऑप्शन टू आप लोगों के लिए। जैसे ये जो जन्म है आप लोगों का, आपने किसी चीज़ को ना कंक्लूजन देने के लिए किया है। बेसिकली जैसे कोई इच्छा थी आपकी जो, जो कि आपके पुराने जन्म में अधूरी रह गई है ना। जैसे पिछले जन्म में भी आपकी सारी साइकिल्स चली, जहाँ पे बहुत ज़्यादा दर्द मिला, जहाँ पे बहुत सारी तकलीफ़ें रहीं आप लोगों के, लेकिन आपने बहुत कुछ सीखा, समझा, you know वो त्याग, वो तपस्या, साधना, हीलिंग, वो सब कुछ आप लोगों ने किया। लेकिन उस सब के बीच में कोई इच्छा आपकी अधूरी रह गई, कोई काम शायद आप लोगों को करना था और वो काम पूरा करने के लिए ही आप लोगों ने ये जन्म लिया है। ऑप्शन फर्स्ट मैं आप लोग को बता दूं, आप लोग बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव होंगे, है ना। साइकिक एबिलिटीज़ आप लोगों के अंदर हो सकते हैं कि आपको चीज़ों के होने का ना पहले से ही पता लग जाता है, आपको सपने में चीज़ें कुछ, अम, दिख जाती हैं, आपको फील होने लग जाती हैं आसपास की एनर्जीज, आप लोग बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हो सकते हो। तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट किस तरीके की एनर्जी है कि ये जो जन्म है, कुछ लोगों के लिए तो मैं उनका बताऊँ ये लास्ट बर्थ है, सीरियसली कुछ लोगों के लिए ये लास्ट है। इसके बाद कहते हैं ना कि वो आत्मा को मोक्ष मिल गया, तो वो है, क्योंकि ऑलरेडी आप लोग जो हो ऑप्शन जो वो ओल्ड सोल्स हो, सब कुछ जैसे आपका कर्म जो भी कुछ था ना वो हो गया था पहले ही, लेकिन कोई इच्छा आपके मन में रह गई थी, कोई दबी हुई इच्छा रह गई थी जिसके लिए आप इस दुनिया में आए दोबारा से। कुछ चीज़ें जो थी वो आपको दोबारा से फील करनी थी, जैसे कि प्यार, है ना, आपकी एक अच्छी लव लाइफ, एक हैप्पी लाइफ। तो यहाँ पे कुछ करियर के रिगार्डिंग कुछ आपके पैशन थे, कुछ चीज़ों को आपको करना था, या कुछ ऐसी चीज़ें कि आपको सोसाइटी के लिए कुछ करना है, या फिर से जो भी ज्ञान आप लोगों ने आपके पुराने जन्म में you know हासिल किया, आपके त्याग से, आपकी तपस्या से, आपकी साधना से, आप उस, आप उस, आपने उससे खुद को तो हील कर लिया, लेकिन आप वो दूसरे लोगों को नहीं सिखा पाए। तो आपके जैसे कुछ इच्छा थी कि अब ये जो नॉलेज, ये जो मुझे मिली है, अगले जन्म में मैं दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करूँ, तो एक कंप्लीट यहाँ पे you know एक पूरी साइकिल कंप्लीट हो जाएगी और मेरे मन में तब जाके एक सेटिस्फेक्शन आएगा। ऑप्शन फर्स्ट मैं आप लोगों को बता दूं कि यही आपकी Destiny का हिस्सा है। यहाँ पे कुछ लोग मुझे लिटरली गुरु के तरीके से नज़र आ रहे हैं कि जैसे आप खुद गुरु बन के आप दूसरे लोगों को सिखा रहे हो, आप दूसरे लोगों को समझा रहे हो, लेकिन हाँ साथ के साथ ये भी है कि आप लोगों के जीवन में इस जन्म में भी टफ साइकिल्स तो चली हैं, है ना। आपने अपना मन हमेशा साफ रखा, अपना दिल हमेशा साफ रखा, लेकिन आपको स्टिल कुछ ऐसे लोग ज़रूर मिले होंगे जिन्होंने आपको चीट कर दिया, आपको धोखा दे दिया और आपके ट्रस्ट को तोड़ा, है ना, आपके कुछ अपने ही लोग। तो यहाँ पे एंडिंग से भी आप लोग गुजरे हो, इस जन्म में भी यहाँ पे एंडिंग से भी गुजरे हो, लेट गो भी आपने किया है, लेकिन आप लोग बहुत मैच्योर हो, आप लोग बहुत समझदार हो, आपका दिल बहुत बड़ा है और आप माफ़ करने के ऊपर बिलीव करते हो। आप, आप बस इस बात पर बिलीव कर, आप कर्मा, you know, आप कर्मा के ऊपर बिलीव करते हो कि मेरा अच्छा मेरे संग, तुम्हारा किया हुआ तुम्हारे संग। तो आप इस चीज़ से हमेशा ही, चाहे कितनी ही मुश्किलें आप लोगों की लाइफ में आई, आपके जीवन में आई, आपने हमेशा उनको ओवरकम कर लिया। आ, क्योंकि you know आपके अंदर एक रोशनी है, आपके अंदर एक दया है, एक करुणा, बेसिकली वो नेचर मैं आप लोगों का देख रही हूँ। तो आप, आप let go कर देते हो और आप अपने मन में भी नहीं रखते उन चीज़ों को। लेकिन बहुत सारी चीज़ों के बाद भी आपको शायद अपनी लाइफ में वो सेटिस्फेक्शन नहीं मिला जो कि आप अपने लिए चाहते थे। अब देखो यहाँ पे कुछ लोग तो ऐसे हैं जो कि अपना you know soul purpose को इस वक्त पूरा कर रहे हैं। मैं बताऊं तो वो जो ज्ञान नॉलेज उनको शेयर करना था, यहाँ पे हीलर्स हैं, मैं बता दूं यहाँ पे जो भी लोग इस रीडिंग को देख रहे हैं, आप लोग ऑलरेडी हीलर हो, आप लोग tarot card reader हो, या आप लाइफ कोच हो, या आप कुछ सिखा रहे हो, आप कुछ पढ़ा रहे हो, आप रेकी हीलर, किसी न किसी तरीके से आप हो सकते हो। तो कुछ लोग ऐसे हैं जो ऑलरेडी इस, इस, इस पाथ पर कम्प्लीटली आ चुके हैं और अपना कर्म कर रहे हैं, अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन स्टिल कुछ लोग यहाँ पे अभी मझधार से में फंसे पड़े हैं कि करना तो है लेकिन कैसे करें, पता तो है मुझे, आपको डीप इनसाइड पता है ये कि आपको क्या करना है, लेकिन आप लोग का क्या हो रहा है, करना तो है मुझे, वो इंट्यूशन मुझे है अंदर से कि मुझे ये करना है, लेकिन करूं कैसे। आप लोग ना बहुत अच्छे तरीके से किसी को गाइड कर सकते हो। आप लोग, कोई इंसान परेशान है, बहुत ज़्यादा दुखी है, आप उसे दस मिनट बात करोगे ना, आप उसकी एनर्जीज़ को एकदम चेंज कर दोगे। आपके अंदर वो एक गुरु तत्व मौजूद है, आप बहुत अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हो, आप बहुत अच्छे तरीके से समझा सकते हो, पढ़ा सकते हो। और कुछ लोग के अंदर तो यहाँ पे मैं, मतलब मैं नेगेटिव वे में नहीं बोल रही, in a positive way manipulation का गुण है, है ना, कि अगर कोई इंसान नेगेटिव है, आप उसको इस तरीके से ट्रांसफॉर्म करोगे कि वो पॉजिटिव खुश होके घर जाएगा। तो वो चीज़ यहाँ पर आप लोगों की आ रही है। चाहे आप लोगों की लाइफ में खुद कितनी ही प्रॉब्लम्स क्यों ना हो, आप कभी दूसरों को नहीं बताते, आप चैरिटी करने के ऊपर बिलीव करते हो। आप लोग का धीरे धीरे आगे जाके ऐसा हो जाएगा, मैं बताऊं, पैसे से एक मोह ममता होती है ना, सब छूट जाएगा।
आपको बस ये रहेगा कि हाँ इतना जीवन में आता रहे कि मेरे सारे काम you know बनते जाएं, <clears throat> सारे काम मेरे चलते रहें, बस मुझे उतना चाहिए और ज़्यादा होगा तो मैं दान कर दूंगा, मैं डोनेट कर दूंगी कि कम से कम दूसरे लोगों के जीवन में तो खुशियाँ आएँ। तो इतनी ज़्यादा मतलब ये इस तरीके की एनर्जी मैंने एक्सपेक्ट नहीं करी थी आज की रीडिंग में। Like I don't know option first <laughs> आप लोग तो एंजल हो, मतलब एंजल मैं यही कहूँगी और क्या कहूँगी। ये जन्म आप लोगों ने अपनी मर्जी से लिया, जैसे भगवान जी तो कह रहे थे कि चलो मैं तुम्हें मोक्ष देता हूँ, तुम यहाँ खुश रहो, लेकिन आप लोगों का था नहीं, मुझे दूसरों की ज़िंदगी में भी रोशनी लेकर आनी है। वो जो दुख झेल के जब मैं रोशनी से जुड़ा तो वो जो एक प्रोसेस था मुझे बहुत समय लग गया, लेकिन मुझे दूसरे लोगों को भी सिखाना है। पता नहीं कितना ज़्यादा मतलब सो ऑप्शन फर्स्ट, ये ज़िंदगी में आप एक चीज़ याद रखना कि अगर दुख भी आता है वो टेम्परेरी है, वो कुछ समय के लिए। दूसरी चीज़, अगर कोई आपके साथ गलत करता है ना, क्योंकि आप इतने ज़्यादा, आपके अंदर इतनी ज़्यादा डिविनिटी है, आपके अंदर वो डिवाइन एसेंस इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कि अगर आपके साथ कोई गलत करेगा ना, उसे उसका कर्मा डबल ट्रिपल फोर टाइम जाके हिट करेगा। इसलिए आप अपने मन में किसी के लिए भी देखो नेगेटिव थॉट्स फीलिंग्स मत रखना, आप माफ़ ही कर देना सबको, मैं यही कहूँगी। क्योंकि कोई शायद आपके साथ जाने अनजाने में कर दे कुछ, लेकिन उसे तो फिर बहुत ज़्यादा सहना पड़ेगा। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। हमेशा आप लोग क्योंकि बहुत स्ट्रांग हो, आपकी सोल बहुत पावरफुल है, और कहीं ना कहीं आप लोग इतने ज़्यादा डिवाइन से कनेक्टेड हो ना कि आप लोग जो भी अपने मन में प्रेयर्स करते हो, भगवान जी वो डायरेक्टली जैसे सुन लेते हैं और तथास्तु भी बोल देते हैं, है ना। तो आप लोग दूसरे लोगों के लिए प्रेयर्स ज़रूर करना, दूसरे लोगों को अपनी प्रेयर्स में ज़रूर शामिल करना, है ना। भगवान जी बहुत प्योर सोल है, इसे अपनी blessings दे दीजिए। भगवान जी बीमार है, प्लीज़ इसे अपनी blessings दीजिए कि ये जल्दी हील कर सके, इसकी गलतियों को माफ़ कर दीजिए। You know अपने अपने वर्ड्स में सबका अपना अपना तरीका होता है। तो ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। You know generally मैं सबके लिए प्रेयर्स करती हूँ, मैं रीडिंग करती हूँ तो मैं मैं सबके लिए प्रेयर्स करती हूँ रीडिंग के बाद, भगवान जी प्लीज़ इन्हें अपनी blessings देना। लेकिन you know आप लोग इतने इतने हाई वाइब्रेशन में, लाइक आपसे कहने का मन कर रहा है आप लोग मेरे लिए ज़रूर प्रेयर्स करिएगा। <laughs> पता नहीं क्यों, और क्योंकि you know मेरी आंखों में जैसे मेरे आंसू से आ रहे हैं आपकी आपकी एनर्जीज में रहकर, लाइक कितने प्योर हो, और you know इस तरीके के लोग नहीं मिलते हैं, नहीं मिलते हैं अपने आसपास, नहीं मिलते हैं। तो मैं बहुत खुश हूँ कि मैं आप लोगों की रीडिंग कर रही हूँ, और मैं बहुत खुश हूँ कि आप लोग इस चैनल से जुड़े हो। देखते हैं और क्या कुछ आता है ऑप्शन फर्स्ट।
बहुत प्योरिटी है भाई आप लोग की एनर्जी से, बहुत ज़्यादा। You know जैसे माँ पार्वती की एनर्जी है ना, निश्चल एनर्जी, एकदम प्योर एनर्जी, एकदम वो वो एकदम जैसे ममता है, एक वो माँ वाली एनर्जी। तो बेसिकली नो मैटर आप लोग मेल हो या फीमेल इस रीडिंग को देख रहे हो, लेकिन आपकी जो फेमिनिन एनर्जी है वो बहुत अच्छे तरीके से हील है, ऑलरेडी हील है वो, ठीक है। समनिंग पावर, बहुत पावरफुल हो, मैंने पहले ही कहा, मैंने पहले ही कहा आप लोग बहुत पावरफुल हो। और आप लोगों के लिए किस तरीके का अबंडेंस, माँ लक्ष्मी की एनर्जी है। Wow, sacred purpose, innovation, new creation, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों की इस तरीके की एनर्जी है, you know जैसे ये Destiny वाली रीडिंग है, है ना, कि मेरी किस्मत में क्या लिखा हुआ है। तो ये जो थी ये चीज़ें आप खुद डिसाइड करवा के आए, भगवान जी से लिखवा कर आए, लेकिन आप एक और चीज़ लिखवा कर लाए हो कि मैं जो चाहूँ मुझे वो मिल जाए। <laughs> तो यहाँ पे मतलब क्या है कि आप दिल से जिस भी चीज़ को मैनिफेस्ट करोगे, है ना, वो पूरी हो जाएगी। और अक्सर जब आप दूसरे लोगों को blessings दोगे, है ना, वो पूरी हो जाएंगी। जब भी आप कुछ ऐसा मैनिफेस्ट करोगे जिसमें दूसरे लोगों की भी भलाई छुपी है, आपकी वो मैनिफेस्टेशन पूरी हो जाएगी। दूसरी चीज़, आपको आपके जीवन में पैसे के लिए भागना नहीं पड़ेगा, पैसा खुद आपके पास आ जाएगा। आप बस अपना कर्म करोगे, आप बस you know आगे बढ़ोगे अपनी लाइफ में, और ये अबंडेंस की एनर्जीज खुद ही आपकी लाइफ में आती चली जाएगी। और जैसे कुछ लोगों की लाइफ होती है ना कि हमेशा उनके जीवन में जो बरकत होती है वो बनी ही रहती है, नो मैटर वो कितना खर्च कर लें, वो कितना ही you know कहीं भी इन्वेस्ट कर दे, लेकिन कभी कमी नहीं आके पड़ती। तो बेसिकली आपके बैंक अकाउंट्स वगैरह जो भी होंगे वो हमेशा आपके पास इनफ बैलेंस होगा। बाकी तो मैंने जैसे बताया कि पैसे से आपका कोई अटैचमेंट नहीं होगा, आपको बस आप भगवान जी से मांगोगे कि जिसमें मेरा घर चलता रहे, जिसमें मेरे सारे काम बनते रहें, उतना आप मुझे दे दीजिए और मेरे पास ज़्यादा होगा मैं डोनेट कर दूँगी, मैं डोनेट करूँगा। तो वो चीज़ यहाँ पर ऑप्शन फर्स्ट आप लोगों के लिए है, सेक्रेट पर्पस। आप लोगों का भाई एक मिशन है इस अर्थ पे आने का, इस दुनिया में आने का। और कुछ लोग ऑलरेडी मैंने कहा था वो अपने सोल पर्पस को पूरा कर रहे हैं, और कुछ लोग थोड़े से अभी कंफ्यूज्ड हैं, वो स्टिल अपने you know पुराने बंधनों में जैसे फंसे पड़े हैं, या शायद किसी से आपको बहुत ज़्यादा प्यार था, वो रिश्ता नहीं चला आप लोगों का, क्योंकि शायद वो इंसान आपके लिए सही नहीं था। तो कुछ लोग शायद अपनी पास्ट की एनर्जीज में थोड़ा सा फंसे पड़े हैं, लेकिन आप बहुत जल्दी निकल जाओगे, मैं आपको बता रही हूँ, आप बहुत जल्दी निकल जाओगे। इनोवेशन की एनर्जी है, न्यू क्रिएशन। तो भाई आपकी किस्मत में लिखा है कि इस जीवन में आप कुछ ना कुछ न्यू क्रिएट करोगे। और you know जैसे रोंडा बाइन की थी सीक्रेट बुक थी, तो उन्होंने law of attraction के ऊपर एकदम रोशनी डाली, उसके ऊपर उन्होंने लाइट डाली और वहाँ से फिर ये law of attraction you know सब जगह सबसे ज़्यादा you know क्योंकि वो बुक बहुत ज़्यादा उनकी पॉपुलर हुई थी, मूवी उनकी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी, तो फिर सब लोगों ने जाना पड़ा law of attraction के बारे में। वैसे ही आप लोग अपनी या तो कोई हीलिंग की टेक्निक लेकर आ सकते हो, या आप अपनी कोई किताब लिख सकते हो, या आप अपना कोई वर्कशॉप दे रहे हो, या आप कुछ सिखा रहे हो, पढ़ा रहे हो, लेकिन आप कुछ न्यू एनर्जीज़ को ऐड कर रहे हो। यस, ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। और देखते हैं option first, love begins, number one. Moving on, number six, heart chakra. अच्छा देखो, आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हो सकते हैं जिन्हें उनके प्यार में धोखा मिला हो, पहले कभी मिला हो, या आप रिसेंटली अभी उससे गुजर रहे हो और आप जानना चाहते हैं कि मैं इतना स्पिरिचुअल हूँ, मैं इतना हीलिंग कर रही हूँ, मैं इतना सब कुछ कर रही हूँ, है ना, और फिर भी मेरे साथ ऐसे क्यों हो गया, है ना। कुछ लोग ये सवाल कर रहे होंगे, वो ऑलरेडी हीलिंग के पाथ पर हैं, स्पिरिचुअल हैं, लेकिन फिर भी उनके साथ यू नो सब कुछ अच्छा चल रहा था, फिर उनके साथ कुछ ऐसा हो गया जिसने उनको हिला कर रख दिया। अम, देखो कभी-कभी ना भगवान जी हमें कुछ ऐसी चीज़ों से प्रोटेक्ट करते हैं जो कि हमारे लिए न- नहीं होती। हम उस वक्त वो नहीं समझ पा रहे होते क्योंकि हम उस वक्त कम्प्लीटली उस एनर्जी में होते हैं, हमें सब कुछ वही ठीक लग रहा होता है जो हमारे सामने है। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर तुमने कुछ खोया है तुम्हें उससे ज़्यादा मिलेगा, लेकिन फ़िलहाल तुम वहाँ से मूव ऑन करो, तुम उस अंधेरे से मूव ऑन करो, क्योंकि हाँ, अंधेरा तुम्हारे लिए है ही नहीं, दुख तुम्हारे लिए है ही नहीं। यस, ऑप्शन फर्स्ट, दुख आपके लिए है ही नहीं। हालांकि कुछ लेसन्स रहेंगे, कुछ लर्निंग्स रहेंगी आप लोगों के जीवन में, लेकिन दुख आपके लिए है ही नहीं।
आप खुश रहने इस दुनिया में आए हो, आपको खुश रहना है और खुश रहना ही दूसरे लोगों को सिखाना है। रेनबो की एनर्जी है यहाँ पे, ठीक है। तो दूसरों के जीवन में अगेन वही, दूसरों के जीवन में रोशनी लेकर आना, लाइट वर्कर्स। तो आप लोग कहीं ना कहीं ऑप्शन फर्स्ट लाइट वर्कर्स हो। <laughs> मैं कितनी बारी इस रीडिंग में बोल चुकी हूँ आप लोगों के लिए, हीलर हो, लाइट वर्कर्स हो, सोशल वर्कर हो, यही सारा कुछ है। थोड़ा सा यहाँ पे ऐसा है कि पिछले जन्म के कुछ इंसिडेंट्स ऐसे हैं जो कि आपने हील तो कर लिए थे, लेकिन स्टिल थोड़ा बहुत हीलिंग से बचे पड़े हैं। तो मेन फोकस जहाँ पे आपको हीलिंग के लिए ध्यान देना है वो है आपका हार्ट चक्रा, ठीक है। अपने हार्ट चक्रा को और ज़्यादा नरिश करें, इस पे मेडिटेट करें। और बिकॉज आप लोग पावरफुल हो ऑलरेडी, तो मैं आपसे कह सकती हूँ कि आप इसके बीज मंत्र का भी उच्चारण, यम का उच्चारण भी आप कर सकते हैं। आप चाहेंगे तो मैं, मैं नीचे मेडिटेशन ऐड करूँ, बट मुझे पता है आप लोग को ऑलरेडी सब पता होगा, जहाँ तक जिस तरीके की भी आपका आप लोगों की एनर्जीज़ हैं। बस ये था कि थोड़े कंफ्यूज थे, है ना, तो इसलिए बस शायद आपको थोड़ा सा जानना था, समझना था, तो ये रीडिंग आप लोगों के लिए आ गई। तो यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट, अपने हार्ट चक्रा पे काम करिए और प्यार रिलेटेड कोई भी मसला है आप लोगों के जीवन में तो वो जल्दी ही सॉर्ट हो जाएगा, ठीक है। और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन फर्स्ट। अभी देखेंगे कान्हा जी की तरफ से भी आप लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं। ऑप्शन फर्स्ट, जॉय। और मैंने कहा कि आप लोग खुश रहने आए हो, आप खुश रहने आए हो और दूसरे लोगों को भी खुश रहना सिखाने आए हो। अबंडेंस, ओ माय गॉड भाई, मतलब आपकी किस्मत में, और मैं कैसे बताऊं कि अबंडेंस भर भर के लिखी है, भर भर के। <laughs> कि आप चाहे कितना ही दान कर दोगे तो भी आपके खजाने खाली नहीं होंगे। कहते हैं ना, खजाने हमेशा घर में बरकत रहेगी, भंडार भरे रहेंगे। तो वो चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है। येलो की एनर्जी, येलो कलर मतलब आपका कि सोलर प्लेक्सस चक्रा, तो आपका सोलर प्लेक्सस चक्रा बहुत स्ट्रांग है और अगर आप उस पर और ज़्यादा काम करोगे तो आपके लिए और ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप लोग चाहें तो अपने लिए एमेथिस्ट को यूज़ कर सकते हो, एमेथिस्ट एंड मूनस्टोन, बिकॉज ये दोनों अपने आप में बहुत ज़्यादा पावरफुल स्टोन्स हैं, तो ये आपकी कहीं ना कहीं और ज़्यादा हेल्प करेंगे इस हीलिंग के, स्पिरिचुअलिटी के पाथ पे।
रिलीज़, तो यस, कुछ यादों को, कुछ लोगों को, कुछ चीज़ों को यहाँ पे आप लोगों को रिलीज़ करना पड़ेगा भाई। You know, अगर लाइफ में हर चीज़ के मतलब ढूँढने निकलेंगे तो शायद मतलब ढूंढते ही रह जाएँगे और हमारे सवाल ख़त्म नहीं होंगे। तो यहाँ पे आपसे बस ये कहा जा रहा है, take a deep breath, relax करो, चीज़ों को let go करो, धीरे-धीरे अपने आप आपको समझ में आता चला जाएगा, ठीक है। फ़िलहाल वो जो आपके मन में एकदम से वो तूफान सा मचा पड़ा है ना, उससे बाहर निकलो, ठीक है ना। चलिए लास्ट देख लेते हैं कान्हा जी की तरफ से आप लोगों के लिए क्या मैसेज है, डिवाइन की तरफ से या जिस भी रूप में आप भगवान जी को, ईश्वर को मानते हो, उनकी तरफ से क्या मैसेजेस हैं। अरे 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 <laughs> ये कार्ड ओके इसे आना ही था। Presence of mind, think and act wisely. Option first आप लोगों के साथ कहीं ना कहीं अक्सर you know इस वक्त ऐसा हो रहा होगा कि आप थोड़ा सा लॉस्ट एनर्जीज में चले जा रहे होंगे। बॉडी तो यहाँ है, मन कहीं और है, है ना। कोई कुछ कह रहा है सुनाई नहीं दिया, कुछ करने जा रहे हो भूल रहे हो चीज़ों को। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्रेजेंस ऑफ माइंड, ठीक है, अपने प्रेजेंट मोमेंट में रहें और इसी चीज़ की प्रैक्टिस करें, यही आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा, ठीक है। Change of place, continue the journey of life as it comes, embrace the changes, especially change of place. बहुत सारे लोगों के लिए वो अपनी जगह को चेंज कर सकते हैं, अपने घर में रिनोवेशन कर सकते हैं, um, अपने रूम में जो, जो भी आपका बेडरूम है, मुझे वहाँ पे भी नज़र आ रहा है कि कुछ चेंज करने की ज़रूरत है। I don't know according to vastu, मुझे इतनी अभी वास्तु की नॉलेज नहीं है, लेकिन यहाँ पे आ रहा है आप थोड़ा सा चेंज करोगे डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। या कुछ लोग अपने घर को, अपने ऑफिस को भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। Share your bounties. You have enough for your needs and some extra too. <laughs> Share it with others. Remember the golden rule, what you give, you get back. तो यहाँ पे मैसेज ये है भाई कि अगेन मैं पहले ही मैसेज आप लोगों को दे चुकी हूँ कि आप लोग बहुत सारा इस लाइफ टाइम में डोनेशंस, चैरिटी, बहुत सारा काम करने वाले हो डिफरेंट डिफरेंट पर्सपेक्टिव से। तो यहाँ पे बस यही कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि खुश रहो और अपनी लाइफ में आगे बढ़ते चलो। आप लोग बहुत ब्लेस्ड हो, आप लोग बहुत लकी हो, आप लोग चोजन वंस हो, आप लोग अर्थ एंजल हो, आप लोग बहुत डिवाइन हो, आप लोग बहुत पावरफुल हो, आप लोग बहुत स्ट्रांग हो। <laughs> सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की बहुत ही, uh, you know magical C powerful C reading, और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना इस रीडिंग के बारे में, because you know इस तरीके की रीडिंग आई कि आप लोगों से कनेक्ट करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो लाइक ज़रूर कर दें रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में।
हेलो ऑप्शन टू, सो अगर आप लोगों ने रोज़ क्वार्ट्ज का स्फेयर चूज़ किया है तो चलिए देख लेते हैं आप लोगों की किस्मत में क्या लिखा हुआ है। आप लोगों के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे किस तरीके से आप लोग हो एंड क्या कुछ guidance है, एडवाइस है आप लोगों के लिए, ये सारी चीज़ें इस रीडिंग में देखेंगे। तो इस पेयर को यहाँ पे साइड से रख देते हैं। एंड हाँ, ये जो रीडिंग है timeless reading है, मेल फीमेल कोई भी इस रीडिंग को देख सकता है, साथ में किसी भी एज ग्रुप से हो तो भी ये रीडिंग आपके लिए है, ठीक है ना। तो चलिए शफल कर लेते हैं cards. Option two, please universe guide me for option two. <clears throat> Ten of Wands, Queen of Wands, Ten of Pentacles. ठीक है, ऑप्शन टू, आप लोगों के लाइफ में कहीं ना कहीं कुछ डिसीजंस ऐसे भी रहे हैं जो आप लोगों ने गलत ले लिए, जिनके पीछे शायद अब आपको रिग्रेट है, है ना, कि मैंने तब ऐसा क्यों किया, या you know जैसे पहले आप बहुत ज़्यादा मासूम से, है ना, कोई भी फ-, कोई भी फ़ायदा उठा लेता था या किसी की भी बातों में आ जाते थे, या लेकिन आपको खुद से ही कुछ शिकायतें हैं कि मैं पहले ऐसी क्यों थी, मैंने तब ऐसे क्यों किया। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है ऐसी यही तो आपकी ग्रोथ है कि अब आप क्वीन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी में हो। अब आपने लाइफ में इतना कुछ सीखा, समझा, अपनी लाइफ में बैलेंस रखना सीखा, और अगर वो सब कुछ you know आप उससे नहीं गुजरते तो जो आज आप हो वो आप नहीं होते। तो हमेशा अपने आप से भी कोई गिले शिकवे जो हैं वो आपको नहीं रखने। यहाँ पे ये एनर्जी है कि खुद को माफ़ कर दो। पता नहीं क्यों ये मैसेज किसी के लिए मुझे मिल रहा है। यहाँ पे कहा जा रहा है खुद को माफ़ कर दो। मैं सारे कार्ड्स निकाल ही लूँ फिर आपको बताती हूँ। टावर, फाइव ऑफ पेंटिकल्स, ठीक है, ठीक है, <clears throat> four of swords and king of swords. Wow, option two, आप लोग की इतनी ज़्यादा मैजिकल जर्नी है ना एक तरीके से, मतलब यहाँ पे ऐसा है कि लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आप लोगों ने कहीं ना कहीं झेली होंगी, बहुत ज़्यादा अपने सपनों के लिए, अपने करियर के लिए आप लोगों ने स्ट्रगल किया होगा अपनी लाइफ में। और कहते हैं ना बचपन में ही मैच्योर हो गए, बचपन में ही वो मैच्योरिटी आ गई, चीज़ों को समझने की परखने की वो समझ आ गई, बचपन में ही जिम्मेदारियां आ गई, डिफ़िकल्टीज नहीं। लेकिन अगर यहाँ पे देखो तो फाइव ऑफ पेंटिकल्स के साथ ही ना टेन ऑफ पेंटिकल्स है, यानी कि यहाँ पे क्या है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, क्राइसिस है, और टेन ऑफ पेंटिकल्स क्या है, अबंडेंस है। तो ये एक सफ़र है जहाँ पे कुछ नहीं होने से सब कुछ होने तक का एक सफ़र कहीं ना कहीं ये आप लोगों की लाइफ टाइम में रहने वाला है। आप लोग ऐसा समय भी देखोगे जहाँ पे हर चीज़ सोच लेने के पहले आपको बहुत ज़्यादा सोचना पड़ रहा है, परेशानी हो रही है, प्रॉब्लम्स हो रही हैं, है ना। और फिर एक ऐसा समय भी देखोगे जहाँ पे भरपूर है, ज़रूरत से ज़्यादा है, डोनेट भी कर रहे हो, दान भी दे रहे हो, लेकिन ये सब कुछ कैसे होगा, खुद पर विश्वास रख कर ही होगा। यहाँ पे बहुत सारे लोगों को इनर चाइल्ड इश्यूज़ हो सकते हैं, या आपके पेरेंट्स के साथ कुछ इश्यूज़ रहे, है ना। और ये कुछ लोगों के लिए लाइन ऐसी भी है जो पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही है आपकी फैमिली में। तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ों को आपकी लाइफ में ऑप्शन टू हीलिंग की ज़रूरत है, तभी वो मेंटल पीस आप लोगों को मिलेगी। यहाँ पे सबसे ज़्यादा जो लोग इशू करते हैं वो है मेंटल पीस के साथ, मन में शांति नहीं रहती है, मन इधर उधर भागता रहता है। <clears throat> रात को कुछ लोग यहाँ पे इतना ज़्यादा सोचते होंगे कि सो भी नहीं पाते होंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन टू आप लोगों की किस्मत में सबसे पहले तो मैं बता दूँ, कुछ नहीं होने से सब कुछ होने तक का एक तो सफ़र है। दूसरी चीज़ ऑफ कोर्स यहाँ पे बहुत सारे टावर मूवमेंट रहने वाले हैं, you know कुछ ऐसी चीज़ें बार बार आपके सामने आएंगी जो आपको हिला कर रख देंगे, जो आपको शॉक में डाल देंगी। तो कुछ ऐसे इंसिडेंट्स ज़रूर रहेंगे, लेकिन आप उसके बाद भी अपने आप को बैलेंस कर सकते हो, बिकॉज़ यहाँ पे हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, वो समझ आप में है, वो मैच्योरिटी आप में है, और आप समय के साथ you know बस ग्रोथ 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 आगे बढ़ते चले जाओगे, ग्रो करते चले जाओगे। यहाँ पे बहुत सारे लोगों के लिए मुझे करियर चेंज भी दिखाई दे रहा है। लाइक like, हो सकता है कि आप मल्टीपल या तो कंपनीज़ को चेंज करो, मल्टीपल जॉब्स को चेंज करो, या अपने बिजनेस को चेंज करो, या पढ़ाई किसी और चीज़ की करिए, देन प्रोफेशन किसी और चीज़ का है, तो चेंज यहाँ पर आप लोगों का रहेगा। यहाँ पे फाइव फाइव की एनर्जी और फाइव चेंज को ही बताता है, टू ऑफ वॉन्ड्स भी चेंज को ही बताता है। तो चेंजेस बहुत सारे आपके इस लाइफ टाइम में चलने वाले हैं। कहते हैं ना वो नथिंग इज़ परमानेंट, तो कुछ भी चीज़ यहाँ पे ऑप्शन जो आप लोगों को जो सबसे ज़्यादा मतलब इस लाइफ टाइम में जो सब चीज़ सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को समझना है, फेस करना है, वो है चेंज, वो है बदलाव को स्वीकार करना और बदलाव के साथ ही बदलना।
है ना? तो ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। दूसरा, यहाँ पे कुछ लोग ऐसे होंगे जो ज़रूरत से ज़्यादा काम करते होंगे, ज़रूरत से ज़्यादा वर्कोहॉलिक होंगे और फिर आपकी health पे इफ़ेक्ट हो जाता होगा और फिर आप कुछ नहीं कर पाते होंगे, फिर आपको रिग्रेट होता होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन टू कुछ इस तरीके की एनर्जीज है कि प्रॉपर अपना शेड्यूल मेंटेन करके आगे बढ़ें, डिसिप्लिन में आगे बढ़ें, ज़रूरत से ज़्यादा काम अपने सर पे नहीं ले लें, काम को भी बैलेंस में रखें। फोर ऑफ सॉर्ड्स क्या कह रहा है कि रेस्ट भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आप में से बहुत सारे लोग रेस्टलेस सा फील करते होंगे। अगर आप कुछ नहीं कर रहे हो, खाली बैठे हो ना, तो आपको ऐसा लगता होगा मैं कुछ करूँ, मैं कुछ करूँ, कुछ खाली है। आपको हमेशा खुद को किसी न किसी चीज़ में बिजी रखना है, आपको खुद को हमेशा किसी न किसी चीज़ में इंगेज करके लगाए रखना है, नहीं तो आप फ़ोन ही स्क्रॉल करते रहोगे, कुछ नहीं होगा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है थोड़ी देर खाली बैठना सीखो, थोड़ी देर अकेला बैठना सीखो और उस वक्त केवल अपनी, जैसे आप ब्रेथ को फील कर रहे हो, अपने आप को फील कर रहे हो, अपने होने को फील कर रहे हो, इस नेचर को फील कर रहे हो, क्योंकि वहीं से आपकी ये साइकिक एबिलिटीज़ जो है वो एनहेंस होंगी, वहीं से आपको वो मेंटल पीस मिलेगी, वहीं से you know एक ठहराव आपकी लाइफ में आएगा, वहीं से आप चीज़ों को अच्छे तरीके से एनालिसिस कर पाओगे कि मेरे लिए क्या सही है, मेरे लिए क्या सही नहीं है, मुझे आगे कहाँ जाना है, मुझे आगे क्या करना है, ये सारी ही चीज़ें। किंग ऑफ सॉर्ड्स यहाँ पे एनर्जी आप लोगों के लिए कहीं ना कहीं आई है जो कि बहुत ज़्यादा एकदम इंटेलेक्चुअल वाइब दे रही है। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स भी है, देन किंग ऑफ सॉर्ड्स भी है। एक तरीके से मुझे ये परफेक्ट कॉम्बिनेशन लगता है queen of wands and king of swords का, यू नो दोनों एक दूसरे के एकदम बराबरी का मुकाबला, वो चीज़ कहते हैं ना, तो वो चीज़ यहाँ पे कहीं ना कहीं आती है। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स कभी-कभी थोड़ा सा उसमें चली जाती है, लेकिन किंग ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी यहाँ पे कैसी है कि आप ऐसे बहुत सारे लोग ना, आ, यू नो अपने करियर के लिए आप लोगों ने बहुत कुछ किया है, अपने आप को स्टेबल करने के लिए, और जो भी बचपन में परेशानी रही, फाइनेंशियल प्रॉब्लम रही, तो उनको दूर करने के लिए, और धीरे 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 आपने इतना ग्रो कर लिया, आप इतने आगे बढ़ गए, तो कुछ लोगों को उनके अकॉर्डिंग पार्टनर मिलने में दिक्कत आ सकती है कि आप लोग का इशू रहे कि मुझे कोई ऐसा नहीं मिल पा रहा जो कि मेरी एनर्जी लेवल को मैच करे, जो कि मुझे मैच करे, तो मैचिंग में थोड़ी डिफ़िकल्टी आ सकती है। या कुछ लोगों के पास में रिलेशनशिप को लेके कुछ इश्यूज़ रहे, तो अभी आप बहुत सारी चीज़ों से बचना चाहते हो या रिलेशनशिप को लेके कुछ नेगेटिव माइंडसेट है, लेकिन यहाँ पे भाई आपको आपके अकॉर्डिंग पर्सन जो है वो ज़रूर मिलेंगे। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है और एक से डेढ़ साल में मिलेंगे।
ये जो पूरा प्रोसेस है आप लोगों की लाइफ का, endings new beginnings, endings new beginnings, कुछ शॉकिंग हो रहा है, कुछ पता चल रहा है, स्ट्रगल हो रही है, बहुत सारा परेशानी हो रही है। You know आपने इन सब की वजह से बहुत सारा ग्रो किया है अपनी लाइफ में, बहुत कुछ जाना है, सीखा है, समझा है। और ऐसा नहीं है कि अभी हमेशा चलेगा कि आपकी किस्मत में ही लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये चीज़ें अब यहाँ से बदल रही हैं। करीबन जब आप ये रीडिंग देख रहे हो उसके करीबन छः महीने एक साल तक मैक्सिमम या थोड़ा सा और प्रॉब्लमेटिक टाइम रहेगा और उसके बाद आपकी लाइफ में वो स्टेबिलिटी आ रही है। छः महीने का टाइम मुझे ज़्यादा सिग्निफिकेंट हो रहा है जो भी लोग ये रीडिंग को देख रहे हैं, और उसके बाद आप लोगों की लाइफ में वो स्टेबिलिटी आ रही है। उसके बाद आप लोग अपने स्पाउस से मिल रहे हो। अगर ऑलरेडी मैरिड हो और अगर कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो कोई एक ऐसा इंसान मिल रहा है जो कि <clears throat> you know जो कि आपके रिश्ते को जैसे हील कर रहा है, आपके रिश्ते को हील करवा रहा है, या जो आपके बीच में दोनों के बीच में दूरियां आ चुकी हैं वो एक मीडियम बन के दोनों की प्रॉब्लम्स को सॉर्ट कर रहा है। तो वो चीज़ यहाँ पर आ रही है। देखते हैं और क्या कुछ है आप लोगों के लिए। ऑप्शन टू, डिवाइन फेमिनिन, <clears throat> ठीक है। अभी तो आप लोग और भी बहुत <laughs> ज़्यादा ग्रो करोगे। Option two, death and rebirth. मैंने कहा था बहुत सारी एंडिंग से गुजरे हो अपनी लाइफ में, बहुत स्ट्रगल झेली है और बहुत बार ही सेक्रीफाइस भी आप लोगों ने किया है। ना चाहते हुए भी आपको कुछ ना कुछ चीज़ें ऐसी करनी पड़ी हैं आपके जीवन में, you know आपकी मजबूरी थी शायद वो। टचिंग अर्थ, ऑप्शन टू मैं आपको बताऊं, आप लोगों ने you know अगर आप देखें जब आप छोटे बच्चे थे, ठीक है, दस बारह साल के समथिंग, तब से लेके अब तक न जाने ही आप कितने बदल चुके हैं, कितने ही पिछले कुछ चार पाँच सालों में आप लोगों के जीवन में जो साइकिल्स चली होंगी, जो चेंजेस आए होंगे, वो एक अलग ही लेवल के हैं। लेकिन वो आपकी जर्नी का मैं बताऊं तो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव परसेंट ही है, केवल ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव परसेंट ही है। अभी तो यहाँ पे बहुत कुछ होना बाकी है आप लोगों के जीवन में। यस, ऑप्शन, ऑप्शन टू। अब यहाँ पे टाइम मुझे नहीं दिखाया जा रहा क्योंकि सबके लिए जनरल रीडिंग है तो अलग-अलग रहेगा, लेकिन एक, एक साल तक का टाइम, छः महीने एक साल जो है वहाँ पे थोड़ा सा है, उसके बाद चीज़ें स्मूथ हो रही हैं आप लोगों के लिए। लेकिन अभी तो यहाँ पे डिवाइन फेमिनिन एनर्जी है, यानी कि बहुत आगे जा रहे हो, बहुत कुछ सीख रहे हो, बहुत कुछ समझ रहे हो, बहुत सारी नॉलेज, बहुत सारी विजडम, बहुत सारी हीलिंग।
खुद को समझना कि मैं कौन हूँ और मैं क्यों इस दुनिया में आया हूँ। यहाँ पे सी आप लोगों को कर्मा हीलिंग की ज़रूरत है ऑप्शन टू। कुछ कार्मिक अकाउंट्स आप लोगों के पिछले जन्म के हैं जो कि बार बार रुकावटें आपके जीवन में पैदा करते हैं, तो यहाँ पे उन चीज़ों को आप लोगों को हील करने की ज़रूरत है। डेथ एंड रीबर्थ की एनर्जी यहाँ पे है, डार्कनेस टू लाइट, यानी कि अंधेरे से रोशनी की तरफ जाना। और ये कई बारी आप लोगों के साथ हुआ होगा आपके जीवन में। ख़त्म हो गया सब कुछ, लेकिन फिर से हिम्मत करी और फिर से आगे बढ़े। मतलब इतने सबके बाद भी ऑप्शन टू, you know, आप अपने अंदर एक पॉजिटिविटी रखे हुए हो कि सब कुछ अच्छा हो जाएगा, कोई बात नहीं, जो कुछ हुआ हो गया, कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा, सब अच्छा हो जाएगा। बस खुद से थोड़े से इश्यूज़ हैं, खुद के डिसीजंस जो आपने लिए उनसे थोड़े से इश्यूज़ हैं कि क्यों किया मैंने ऐसा, you know. लेकिन ऑप्शन टू, you know, आपकी एनर्जीज बहुत हैवी हैं, आपको डिटॉक्स करने की ज़रूरत है। आपको बहुत सारी चीज़ों को, बहुत सारी मेमोरीज जो कि आप रिपीटेशन मोड पे डेली याद करते हो, उनको लेट गो करने की ज़रूरत है। पास्ट में कोई रिश्ता था, आप लोग, आप लोग आगे तो बढ़ गए, लेकिन उन चीज़ों को, उन बातों को बार-बार ही याद करते हो। अच्छी चीज़ों को हमेशा याद रखना चाहिए, लेकिन वो चीज़ें कहीं ना कहीं आपको स्टक, स्टक एनर्जीज में लेकर जा रही हैं। पास्ट एक रीज़न से पास्ट है, अभी प्रेजेंट मोमेंट में रहो, तब भी अपनी जो डिज़ायर्स हैं उनको मैनिफेस्ट कर पाओगे रियलिटी में। आपकी मैनिफेस्टेशंस पूरी होने से जो रोक रहा है वो है आपकी पास्ट की मेमोरीज, और अब बचा कुछ नहीं है, आप बस दोहरा, आप बस याद करते रहते हो। और यहाँ पे कहा जा रहा है इसको कम्प्लीटली let go करो, ठीक है। क्लेयरवॉयंस की यहाँ पे एनर्जी है, इंस्पिरेशन, इंटरप्रिटेशन, ट्रस्ट। आप लोगों में से बहुत सारे लोग ना अपनी इंट्यूशन की नहीं सुन पाते हैं, जबकि आप लोग बहुत इंट्यूटिव हो और आपको दूसरों के लिए इंट्यूशंस आ जाती होंगी कि इसके साथ ऐसा होने वाला है, इसके साथ ये होने वाला है, है ना, तुम ऐसे मत करो, तुम you know मतलब आपको दूसरों के लिए फील हो जाता होगा, आप दूसरे लोगों को गाइड कर देते होंगे, लेकिन अपने लिए रास्ता नहीं तलाश पाते। दूसरों को तो रास्ता दिखा देते हो, लेकिन अपने लिए जब ढूंढते हो तो अंधेरा दिखाई देता है। और वो इसलिए है क्योंकि मैंने कहा ना, एक रेस्टलेस एनर्जी, हमेशा कुछ ना कुछ सोचते रहना और बहुत ज़्यादा स्केप्टिकल हो जाना चीज़ों को लेकर, ट्रस्ट की कमी हो जाना। तो यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन टू मैं क्लियरली यहाँ पे बोलूँ तो आपको खुद को माफ़ करने की ज़रूरत है।
तो ऑप्शन टू आप लोग बार बार you know ये अफर्म करते रहिए I forgive myself I forgive myself I forgive myself and I am ready ready for what for new beginnings ठीक है ना? सो, आपको ये बार बार ही खुद को अफर्म करना है अपने आप को माफ़ करना है और खुद को प्यार भी करना है ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। ठीक है? टचिंग अर्थ की यहाँ पे एनर्जी है। जैसे कि मैंने कहा कि आपको बहुत सारी चीज़ों को लेट लेट को करने की ज़रूरत है आपके जीवन में से। सो ग्राउंडिंग एक्सरसाइज ज़रूर करिएगा। ऐसी एक्सरसाइज जो आपकी एनर्जीज़ को ग्राउंड करें। कुछ ऐसी एक्सरसाइज जैसे आप नंगे पैर घास पर चल रहे हो, मिट्टी पे चल रहे हो, है ना? या आप प्लांट्स लगा रहे हो, या आप ऑलरेडी प्लांट्स हैं आपके घर में, आप उनकी देखभाल कर रहे हो, आप उनके साथ वक्त बिता रहे हो, तो कुछ ऐसी एक्सरसाइज यहाँ पे ज़रूर करनी है, ठीक है? कुछ ग्राउंडिंग मेडिटेशंस आप लोगों को करने हैं, ठीक है ना? और प्लांट्स लगाना, प्लांट्स की देखभाल करना आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है? और देखते हैं यहाँ से। Option two, love begins interesting. Option first में भी यही वाला कार्ड पहले आया था, love बिगिंस। और कुछ लोग यहाँ पे अपने लिए ना एक प्यार की तलाश में है, लेकिन आप लोग को शायद आपके अकॉर्डिंगली पर्सन या तो मिल नहीं पा रहे हैं, या अगर मिल गए हैं तो बात बन नहीं पा रही है। बहुत सारे बीच में बैरियर्स हैं, रुकावटें हैं, मुश्किलें हैं। ये भी डेथ एंड रीबर्थ कोई बताता है। <clears throat> थर्टीन नंबर अगेन कुछ कार्मिक साइकिल्स को बताता है। तो यहाँ पे ऑप्शन टू भाई कुछ कार्मिक साइकिल्स हैं आप लोगों की लाइफ में जिनसे कि हाल फिलहाल आप लोग गुजर रहे हो। और जैसे मैंने कहा कि अपने आप को हील करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। दूसरी चीज़, हो पोनो पोनो प्रेयर को आप लोग अपने लिए अफर्म करिए, ठीक है? जितना हो सके हो पोनो पोनो पे मेडिटेशन करिए, अफर्म करिए, आप लोगों के लिए उतना ही अच्छा रहेगा, उतनी ही जल्दी आप खुद को हील कर पाओगे। एंड सी यहाँ पे हार्मनी का भी मैसेज है, love बिगिंस का भी मैसेज है। तो मैसेज ये है, जैसे आप खुद को हील कर लोगे आपकी लाइफ में प्यार खुद ब खुद आ जाएगा। यस, ऑप्शन टू, जैसे ही खुद को हील कर लोगे प्यार खुद ब खुद आ जाएगा, आपके अकॉर्डिंग पर्सन आपको खुद ब खुद मिल जाएगा। सेल्फ love पे ध्यान दो, हमें अपने जो लिमिटिंग बिलीफ्स हैं उनको दूर करो, खुद को माफ़ करो, जिन लोगों ने आपके साथ गलत किया उनको माफ़ करो, Okay, and yes yes option two यहाँ पे शेडो साइड पे वर्क है, यहाँ पे हीलिंग है और आपको इन सारी चीज़ों में आना पड़ेगा, आपको हील करना पड़ेगा। अब कुछ लोग कहेंगे कोई ज़बरदस्ती है, हम नहीं करना चाहते हील, तो फिर you know फिर जो मिरेकल्स आप लोग एक्सपीरियंस कर सकते हो फिर वो शायद आप नहीं करोगे। देखो चॉइस आपकी है, ठीक है। ऑप्शन टू मैं क्लियरली ही बोलती हूँ, करोगे तो मिलेगा, पढ़ोगे तो ही तो आगे दूसरी क्लास में जाते हैं ना, है ना। तो कुछ पाने के लिए हमें कुछ करना पड़ता है, तो वैसे ही है यहाँ पे। और देखते हैं, अभी देखेंगे लास्ट में कान्हा जी की तरफ से भी आप लोगों के लिए क्या मैसेज है। Option two, bitter sweet mistresses, okay ठीक है, एक्सेप्टेंस। ओके, अगले छः महीने में ऑप्शन टू आप लोग किसी हीलर से कनेक्ट करोगे, किसी साइकिक से कनेक्ट करोगे। डिस्कवरी, अपनी लाइफ के पर्पस को डिस्कवर करना, अपने आप को डिस्कवर करना, ठीक है। ऑप्शन टू, यहाँ पे बहुत सारे लोग नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में किसी हीलर को, किसी साइकिक को, या किसी तरीके से आप किसी न किसी हीलिंग की मोडालिटी को कुछ ना कुछ सीखने वाले हो, ठीक है। अगर आता है तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा ही नज़र आ रहा है बहुत सारे लोग लिए कुछ नया सीख रहे हो और जिससे कि जिससे कि <laughs> you know you know फिर वो रोशनी से आप जुड़ते चले जा रहे हो। ये, ये पता नहीं नेक्स्ट सिक्स मंथ्स जब भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो, अगले छः महीने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ पे कार्ड्स में कहीं भी नहीं है, लेकिन वो वो एनर्जीज मुझे बार बार हिट कर रही हैं, बार बार हिट कर रही हैं। Next six months, next six months, तो कुछ होने वाला है, कुछ रहने वाला है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो लेसन्स हैं आपकी लाइफ के वो अनफोल्ड होने वाले हैं। एक्सेप्टेंस की एनर्जी है और ये कार्ड बस ये कह रहा है सेल्फ सेल्फ एक्सपेक्ट, क्या बोलते हैं, <laughs> सेल्फ एक्सेप्टेंस, सॉरी, ठीक है ना। यहाँ पे जब मैं आपके कार्ड्स की शुरू में शफलिंग भी कर रही थी, आपको हर चीज़ में परफेक्शन चाहिए ऑप्शन टू, और जब हम हर चीज़ में परफेक्शन ढूंढने की कोशिश कर रहे होते हैं तो बहुत बारी इस एनर्जी की हमें ज़रूरत पड़ती है, हमें परफेक्शन दिखाना होता है अपने काम में। लेकिन बहुत बारी जब हम हर चीज़ में परफेक्शन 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 ढूंढ रहे होते हैं तो हमारी मेंटल पीस भी छिन जाती है। तो यहाँ पे कहा जा रहा है एक्सेप्टेंस वाले मोड में आओ। सपोज लाइक आप एक बॉस हो और आपके बहुत सारे you know आपके बहुत सारे वर्कर्स you know जो भी कुछ है वो काम कर रहे हैं, आपके बहुत सारे एम्प्लॉयज़ हैं काम कर रहे हैं। अगर आप परफेक्शन ही तलाशते रहोगे तो आप हर किसी में कमियां ढूंढते रहोगे। लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है एक्सेप्टेंस वाले मोड में जाइए, चीज़ों को एक्सेप्ट करना सीखिए। हर कोई हमारे अकॉर्डिंग नहीं हो सकता, जैसा हम सोचते हैं हर कोई वैसा नहीं हो सकता। तो कुछ चीज़ों को यहाँ पे एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है, अपने आप को भी जैसे आप हो एक्सेप्ट करने की ज़रूरत है। खुद से मत भागो। अगर आपके अंदर सपोज़ आपको लगता है मेरी हाइट कम है, मेरा कॉम्प्लेक्शन डार्क है, मैं थोड़ी सी मोटी हूँ, मैं या फिर मैं ज़्यादा स्किनी हूँ, मैं ज़्यादा पतली हूँ। तो अपने आप ने अपने अंदर इन परफेक्ट यू नो वो मत ढूंढिए कि मैं ऐसी हूँ, मैं वैसी हूँ। खुद को एक्सेप्ट करिए और खुद को प्यार करिए। ऑप्शन टू, आप खुद पर बहुत ज़्यादती करते हो, मैं सच बता रही हूँ। आपको खुद से प्यार करने की ज़रूरत है और इसलिए बहुत सारे लोग शायद आपको रूड समझते होंगे। तो यहाँ पे ऑप्शन टू, आपको खुद से प्यार करने की ज़रूरत है। I love myself, I love myself, I love myself. आप ये जितना ज़्यादा हो सके अफर्म करिए, I love myself and I forgive myself, ठीक है ना। ये चीज़, ये एफर्मेशन आपको बार बार रिपीट करनी है। नीचे कमेंट बॉक्स में भी इनको तीन बारी ज़रूर दोहराइएगा, ठीक है। बिटर स्वीट, तो ये कार्ड मैसेज दे रहा है कि ज़िंदगी में यू नो खट्टे मीठे पल आते ही रहते हैं, सुख दुख चलता ही रहता है। तो बहुत ज़्यादा हमेशा ना हर चीज़ से डिसअपॉइंट मत हो जाया करिए, हर छोटी से छोटी चीज़ में खुशी तलाश करिए, ठीक है। यहाँ से लास्ट देख लेती हूँ कान्हा जी की तरफ से क्या मैसेजेस हैं। Option two, selection, what you choose becomes your destiny, choose wisely. Wow, यहाँ पर Destiny की ही रीडिंग है और Destiny की ही बात हो रही है। तो भाई भगवान जी की तरफ से, कान्हा जी की तरफ से, जिस भी रूप में मानते हो उनकी तरफ से मैसेज ये है कि आप जिस चीज़ को भी चूज़ करते हो ना, वही आपकी Destiny बन जाता है। आपकी चॉइसेस ही आपकी Destiny बन जाती है। सो चूज़ वाइजली। आप खुश रहना चूज़ करते हो या हमेशा अपनी सिचुएशन को कोसते कोसते रहकर दुख रहना चूज़ करते हो, ये आपकी चॉइस है। <clears throat> तो खुशियों को ढूंढो भाई, पॉजिटिविटी को ढूंढो, खुशियों को ढूंढो, ठीक है ना। The joy of friendship, friendship is the biggest gift, nurture your friends and friendship. तो यहाँ पे ये भी मैसेज है कि भाई कुछ लोगों को अपने दोस्त बनाने की ज़रूरत है। आप लोग भागते हो लोगों से, अपने पुराने एक्सपीरियंसेस की वजह से अकेले रहना पसंद करते हो। तो अगर कुछ दोस्त हैं उनके साथ टाइम बिताओ, वक्त बिताओ, उनके साथ टाइम स्पेंड करो, ऐसे ही बोलेंगे <laughs> है ना, और इन्जॉय करो, इन्जॉय करो। और कोई, कोई दोस्त नहीं है तो भगवान जी को ही अपना दोस्त मान लो, ठीक है। उनके साथ ही ढेर सारी बातें कर लिया करो, उनसे ही अपनी यू नो दुख दर्द जो भी है वो कह दिया करो। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। Flow with the rhythm. Allow all the things to take their rightful position on their own so that they can together produce the same effect. Do not judge anything but flow with the tide. मैंने कहा ना, do not judge anything. Judgment वाले फेस से बाहर निकल के एक्सेप्टेंस वाले यू नो एक फेस में यहाँ पे कहा जा रहा है कि जाइए। Flow with the, flow with the rhythm, go with the flow की एनर्जीज के साथ रहिए। यही आप लोगों के जीवन में फ़िलहाल कहा जा रहा है।
और तभी आप अपने जीवन में वो खुशियों को ढूंढ पाओगे, खुश रह पाओगे। ओके ऑप्शन टू सो भाई ये है आप लोगों की reading option two. I hope आप लोगों को अच्छी लगी होगी, इसे बहुत सारी हेल्प मिली होगी। सो, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें एंड लाइक कर दें रीडिंग को, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और Crystals परचेज़ करना चाहते हो या पर्सनल रीडिंग्स लेना चाहते हो तो आप मुझे Instagram पे कनेक्ट कर सकते हो या फिर आप मुझे मेल कर सकते हो और आप मेरी वेबसाइट पर भी विज़िट कर सकते हो। ठीक है, लिंक सारे आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।